राधे राधे एवरीवन, आप सभी को हरतालिका तीज की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माता पार्वती की कृपा आप सभी पर बनी रहे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हरतालिका तीज व्रत कैसे किया जाता है। पहली बार अगर आप ये व्रत कर रहे हैं तो आपको कैसे व्रत शुरू करने हैं और अगर आप प्रेग्नेंट हैं या बीमार हैं तो फिर आप इस कंडीशन में व्रत कैसे कर सकते हैं, इस विषय पर संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। फ्रेंड्स, भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरतालिका तीज का व्रत किया जाता है। हरतालिका तीज का व्रत बहुत ही कठिन व्रतों में से एक माना जाता है क्योंकि यह निर्जल व्रत किया जाता है। हरतालिका तीज व्रत में माता पार्वती की मिट्टी से मूर्ति बनाई जाती है, साथ में ही भगवान शिव शंकर, भगवान गणेश जी की मूर्ति बनाई जाती है और उनका पूजन किया जाता है। हरतालिका तीज का जो व्रत है वो सुहागिन स्त्रियां अपने पति की लंबी उम्र, अच्छे स्वास्थ्य और घर में सुख शांति के लिए करती हैं और जो कंवारी लड़कियां हैं वो अच्छा वर पाने के लिए हरतालिका तीज का व्रत करते हैं। मान्यता है कि माता पार्वती ने हरतालिका तीज का व्रत किया जिससे भगवान शिव शंकर अति प्रसन्न हुए और माता पार्वती को भगवान शिव शंकर पति के रूप में प्राप्त हुए। तो उस दिन से ही माता पार्वती के लिए हरतालिका तीज का व्रत किया जाता है। हरतालिका तीज का व्रत कैसे करना है, अब हम इस पर बात कर लेते हैं। तो देखिए, इस वर्ष हरतालिका जो तीज है वो 30 अगस्त की है। तो 30 अगस्त के दिन हमें हरतालिका तीज का व्रत करना है। व्रत के दिन सुबह सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद हमें अपने घर के मंदिर में ही सुबह की पूजा करनी है। घर के मंदिर में जहां पर भी आप पूजा करते हैं रोजाना, वहां पर आप अपने हाथों में थोड़े से अक्षत और फूल लेकर माता पार्वती, भगवान शिव शंकर के सामने संकल्प करें कि हे माँ पार्वती, मैं आपका आज व्रत करना चाहती हूँ, ये व्रत करने में आप मेरी सहायता करें और मेरी मनोकामना पूर्ण करें। ऐसा कहकर आप जो चावल या फूल जो भी अपने हाथ में लिया है वो माता पार्वती के चरणों में छोड़ देंगे। तो सिंपल सा सुबह का पूजन है, सुबह हमें सिर्फ संकल्प करना है, बाकी जो रोजाना आप पूजा करते हैं उसी तरह से आप पूजा कर लीजिए। हरतालिका तीज व्रत का जो मुख्य पूजन है वो शाम के समय प्रदोष काल में किया जाता है। तो सुबह हम स्नान आदि करने के बाद जब आप घर में पूजा करेंगे सुबह की, तो उस समय पर आप संकल्प ले लेंगे और फिर हमें पूरा दिन निर्जल व्रत करना होता है। इस व्रत में जल नहीं पिया जाता है, निर्जल निराहार रहा जाता है। अगले दिन ही व्रत का पारण होता है, तो पूरा दिन हमें निर्जल रहना है। साथ ही सुहागिन महिलाएं पूरे 16 श्रृंगार करती हैं इस दिन। पहले दिन ही आप अपने हाथों में मेहंदी लगा लें, हो सके तो नए वस्त्र धारण करें, अगर नए वस्त्र नहीं है तो जो भी साफ सुथरे अच्छे वस्त्र आपके पास हैं आप वो धारण करें। हो सके तो लाल, पीला, हरा जो सुहाग के रंग होते हैं उस रंग के आप कपड़े पहने। पूरे 16 श्रृंगार करके सारी सामग्री एकत्रित कर लें। तो सामग्री हमें क्या-क्या चाहिए होगी इसका वीडियो चैनल पर अपलोड है, आप एक बार देख लीजिए। उसके अनुसार आप सारी सामग्री इकट्ठा कर लें ताकि जब आप पूजा करने बैठेंगे ना तो फिर आपको हड़बड़ाहट नहीं होगी और आप बहुत अच्छे से शांतिपूर्ण आप अपनी पूजा कर पाएंगे। तो इसीलिए दिन में आप पूजा की पूरी तैयारी कर लें। उसके बाद शाम को प्रदोष काल में माता पार्वती, भगवान शिव शंकर और गणेश जी की मिट्टी की मूर्ति बनाकर फिर उनका पूजन करना होता है।
तो देखिए, अगर आप मिट्टी की मूर्ति किसी कारण से नहीं बना पा रहे हैं तो फिर आप फोटो भी ले सकते हैं माता पार्वती, भगवान शिव शंकर और गणेश जी भगवान का। हो सके तो आप मिट्टी की मूर्तियां बना लीजिए। फिर उनका पूजन किया जाता है। पूजन कैसे करना है इसका वीडियो भी चैनल पर आ चुका है, आप वो देख सकते हैं कि आपको सरल विधि से किस तरह से पूजा करनी है। पूजा करने के बाद इसमें जिसने व्रत किया है वो कुछ भी नहीं खाते पीते हैं, अगले दिन ही व्रत का पारण होता है। तो पूजा करने के बाद भी व्रत कंटिन्यू रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट डे यानी 31 अगस्त के दिन व्रत का पारण होगा और व्रत का जो पारण है वो सुबह छह बजे के बाद ही किया जाएगा। तो अगले दिन सुबह छह बजे के बाद आपको स्नान आदि करने के बाद भगवान शिव शंकर, माता पार्वती और गणेश जी की जो आपने चौकी लगाई है उस पर दोबारा से आप पूजा करेंगे, सुहाग लेंगे माता से। उसके बाद जो हमने व्रत में काले चने समर्पित किए थे, काले चने खाकर हमें व्रत खोलना है। काले चने निगले जाते हैं, उसके बाद हमें व्रत का पारण करना होता है और माता पार्वती, भगवान शिव शंकर और गणेश जी की जो मिट्टी की मूर्तियां बनाई है उनका विसर्जन करना होता है। विसर्जन के बाद जो भी आपने सामग्री चढ़ाई है, जैसे सिंगार के सामान चढ़ाया है, चुनरी, साड़ी वगैरह चढ़ाई है, उन सबको आप दान कर देंगे। उसके बाद फिर आप व्रत का पारण कर लेंगे, यानी कि आप फिर खाना खा सकते हैं। इस तरह से आपका व्रत पूर्ण हो जाएगा। तो इस तरह से हरतालिका तीज का व्रत किया जाता है। अब बात आती है कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं या आप बीमार हैं तो आप हरतालिका तीज का व्रत कैसे कर सकते हैं, क्योंकि ये निर्जल व्रत किया जाता है। तो देखिए, अगर आप बीमार हैं, आपको कोई हेल्थ प्रॉब्लम है या आप प्रेग्नेंट हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप निर्जल व्रत ना करें। ऐसे में व्रत तो आपको जरूर करना है, क्योंकि हरतालिका तीज का जो व्रत है वो कंटिन्यू रहते हैं, वो छोड़े नहीं जाते हैं, बीच में आपको करने ही होते हैं। लेकिन आप लेकिन आप निर्जल व्रत ना करें। आप जब व्रत करेंगे तो दिन में आप पानी पी लें, जूस पी लें, चाय पी लें या आप फल भी खा सकते हैं। तो जल ग्रहण करके और फल आदि खा के आप ये व्रत कर सकते हैं। नमक का सेवन आप बिल्कुल भी ना करें। जल और पानी, चाय, जूस, ये सब चीजें आप दिन में ले सकते हैं, क्योंकि देखिए जो बीमार होती हैं और जो प्रेग्नेंट महिलाएं होती हैं उनके लिए व्रत में कुछ छूट होती है, उनको दोष नहीं लगता है अगर वो जल ग्रहण कर लेते हैं, क्योंकि आप इस कंडीशन में नहीं है कि आप पूरा दिन निर्जल रह सकें, इससे आपको हेल्थ प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए आप जल जरूर ग्रहण कर लें, जूस भी आप ले सकते हैं और फल भी आप ले सकते हैं। तो इस तरह से आप पूरा दिन व्रत कर सकते हैं, कोई दोष नहीं लगेगा आपको कि माता पार्वती आपकी कंडीशन आपसे ज्यादा बेहतर समझती हैं। तो इसलिए प्रेग्नेंट जो लेडीज होती हैं और जो महिलाएं बीमार होती हैं उनके लिए थोड़ी छूट होती है व्रत में। और देखिए, अगर आप पहली बार व्रत कर रहे हैं तो मुख्य रूप से तो ये व्रत अपने मायके से शुरू किए जाते हैं, लेकिन अगर आप किसी कारण से मायके से व्रत शुरू नहीं कर पा रहे हैं तो आप अपनी ससुराल से भी व्रत शुरू कर सकते हैं।
जो व्रत की सामग्री है वो वैसे तो मायके से आती है, तो अगर मायके से आ जाती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आ पाती है तो आप खुद भी व्रत की सारी सामग्री ला सकते हैं। और कंवारी लड़कियां हरतालिका तीज का व्रत कर सकती हैं या नहीं कर सकती हैं, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जा रहा है कमेंट में। तो देखिए, कंवारी लड़कियां बिल्कुल कर सकती हैं ये व्रत। कुंवारी लड़कियां अच्छा वर पाने के लिए, मनचाहा पति पाने के लिए माता पार्वती का पूजन करती हैं और हरतालिका तीज का व्रत करती हैं। तो अगर आपकी शादी नहीं हुई है, आप अनमैरिड है, तो भी आप ये व्रत कर सकते हैं। और हाँ, हरतालिका तीज व्रत में जो भोग चढ़ाया जाता है तो भोग के लिए गुड़ और आटे को मिलाकर मिठाई बनाई जाती है। आप पूड़ा बना सकते हैं, पूरी बना सकते हैं मीठी, या तो फिर आप हलवा बना सकते हैं। तो गुड़ और आटे से बनी हुई कोई भी मिठाई आप भोग स्वरूप समर्पित कर सकते हैं। साथ ही भीगे हुए काले चने लिए जाते हैं, तो काले चने आप एक रात पहले ही भिगो दें ताकि अच्छे से चने भीग जाएं और आप पूजा में उन्हें चढ़ा सके। तो इस तरह से हमें हरतालिका तीज का व्रत करना होता है। फ्रेंड्स, आप चाहें तो हरतालिका तीज व्रत में माता पार्वती को श्रृंगार के सामान के साथ साड़ी चढ़ा सकते हैं। साड़ी अगर ना चढ़ा पाए तो चुनरी तो आपको जरूर चढ़ानी है। तो पूरा सोलह श्रृंगार चढ़ाया जाता है माता पार्वती को, उसमें आप साड़ी या चुनरी भी जरूर लें। तो और जो भी सामग्री लेनी है उसका वीडियो चैनल पर है, आप एक बार देख लीजिए। तो ये कुछ मुख्य बातें थी हरतालिका तीज व्रत के विषय में जो मैंने आपको बता दी हैं। आप इनके अनुसार अपना व्रत कर सकते हैं। माता पार्वती की कृपा आप सभी पर बनी रहे। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, राधे राधे।